स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने array के इन सभी मेथड्स को सीखा था और इसके अंदर से जो ये लास्ट मेथड है शॉर्ट मेथड, ये रह गया था, ठीक है। सो आज की इस वीडियो के अंदर हम इस शॉर्ट वाले मेथड को कंटेन करेंगे। ओके, तो सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि शॉर्ट का मतलब क्या होता है। ओके, सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो है देखिए, मैंने यहाँ पे क्या राइट किया है, डी, बी, सी और ए, ठीक है। तो जो ये मैंने राइट किया है ये मैंने इस तरह से राइट कर लिया है, मतलब किसी भी तरह से, मतलब आगे पीछे ए बी सी डी को राइट कर लिया है, ठीक है। तो जो यहाँ पे देखो ए लास्ट में है, बी यहाँ पे है, सी यहाँ है और डी यहाँ पे है, ठीक है। मतलब हर एक चीज़ जो अपना कंटेंट है आपका अल्फ़ाबेटिक तरीके से अरेंज नहीं है, मतलब यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है कि ए पहले है, फिर बी है, फिर सी है और फिर डी है। यहाँ पे क्या हो रहा है, पहले डी है, फिर बी है, फिर सी है, फिर ए है, ठीक है। तो आई थिंक आप समझ गए कि यहाँ पे मैंने किस तरह से यहाँ पे मैंने डेटा को राइट किया है। यहाँ पे मैंने डेटा को रैंडम तरीके से राइट कर लिया है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ इसको असेंडिंग ऑर्डर में लिखूँ, मतलब कैसे लिखूँ, पहले ए लिखूँ, ठीक है, कुछ इस तरह से, फिर बी, फिर सी और फिर डी, कुछ इस तरह से अगर मैं लिखता हूँ तो मैं बोलूँगा कि मैंने अपने इस रैंडम डेटा को क्या किया है, शॉर्ट कर लिया है असेंडिंग ऑर्डर में। तो आई थिंक आप अब समझ गए होंगे कि शॉर्ट का क्या मतलब है। अगर नहीं समझे हैं शॉर्ट को तो एक बार फिर से समझिए। मैं जैसे यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे कुछ डेटा राइट करता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने सी को राइट किया, यहाँ पे डी राइट कर देता हूँ, यहाँ ए और यहाँ बी राइट कर देता हूँ। तो देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे जो मैंने डेटा को राइट किया है वो रैंडम तरीके से आगे पीछे राइट कर दिया, ठीक है, ए बी सी डी। ओके, अब मैं चाहता हूँ इस डेटा को अरेंज करूँ ए टू जेड फॉर्मेट में, मीन्स असेंडिंग ऑर्डर में। तो आप क्या करोगे, इसे इस तरह से ए लिखोगे, ठीक है, फिर बी लिखोगे, फिर सी और फिर डी, ठीक है। तो जो आपने यहाँ पे ए बी सी डी लिखा है, ये आपने क्या किया है, आपने इस रैंडम डेटा को शॉर्ट करके असेंडिंग ऑर्डर में लिखा है। तो अगर आप रैंडम डेटा को असेंडिंग ऑर्डर में लिखते हो तो आप उसी को बोलोगे कि मैंने डेटा को शॉर्ट किया है, ठीक है, शॉर्टिंग करना। ओके, तो यहाँ पे विनवर्ड में भी ये देखो शॉर्ट का ऑप्शन यहाँ पे दिया जाता है कि आप इस डेटा को शॉर्ट कर सको। तो जैसे कि देखो मैं इसे सेलेक्ट करके यहाँ पे इस बटन पे क्लिक करूँ ए टू जेड पे, तो देखो यहाँ पे जो आपका डेटा है वो आपसे पूछेगा कि आप असेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट करना चाहते हो या डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो मैंने बोला अभी आप इस डेटा को असेंडिंग में शॉर्ट कर दो। ओके करता हूँ तो देखो ये डेटा भी आपका ए बी सी डी में कन्वर्ट हो गया, असेंडिंग में शॉर्ट हो गया, ठीक है। अगर आप चाहते हो डिसेंडिंग में करना तो आप डिसेंडिंग पे क्लिक करके ओके करोगे तो डिसेंडिंग में क्या होगा आपका, कैसे डेटा शॉर्ट होगा, पहले डी आ जाएगा, फिर सी आएगा, फिर बी आएगा और फिर ए आएगा, ठीक है।
सो उम्मीद करता हूँ कि आपको शॉर्ट करना समझ में आ गया होगा कि शॉर्टिंग क्या होती है और कितने टाइप से होती है। तो शॉर्टिंग जो होती है टू टाइप्स की होती है, आपकी असेंडिंग में या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में। ओके, अब हमें इस शॉर्ट वाले फंक्शन को array में कैसे यूज़ करना है ज़रा वो समझिए। ओके, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक array बनाता हूँ स्टूडेंट्स के नाम का। ओके, सो मैं यहाँ पहले एक वेरिएबल बना लेता हूँ, ठीक है, वेर कीवर्ड का यूज़ कर लेता हूँ और एक इसके अंदर स्टूडेंट के नाम से एक array को क्रिएट करूँगा। ओके, सो देखिए मैंने यहाँ पे स्टूडेंट नाम बना लिया, ठीक है, और यहाँ पे dual quotes sorry big brackets को राइट कर देता हूँ जो कि array की आइडेंटिटी है, ठीक है। इसके अंदर मैं जैसे पहले राइट कर देता हूँ सी, ठीक है, कुछ इस तरह से, फिर कॉमा देके मैं राइट करूँगा बी को, ठीक है। जब मैंने देखो अभी इसे क्यों हटा दिया, क्योंकि ना ये कैरेक्टर में राइट कर रहा था तो मैं इसे कैरेक्टर को सिंगल कोट्स में राइट करूँगा, ठीक है। तो मैंने देखो यहाँ सी राइट किया, फिर उसके बाद मैं यहाँ पे ए राइट कर देता हूँ, फिर उसके बाद मैं यहाँ पे डी को राइट कर देता हूँ और फिर इसके बाद मैं यहाँ पे बी को राइट कर देता हूँ, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे सी ए डी बी, तो यहाँ पे जो देखो मैंने array में जो डेटा प्रिपेयर किया है वो अरेंज नहीं है, वो मैंने यहाँ पे रैंडम तरीके से डेटा को यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। अब देखो जब मैं इस स्टूडेंट वाले डेटा को मीन्स स्टूडेंट वाले array को प्रिंट करता हूँ तो देखना मेरे को कैसा डेटा मिलेगा, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे क्या किया, स्टूडेंट वाले array को कुछ इस तरह से प्रिंट कर दिया, ठीक है। सो देखिए मैं यहाँ आता हूँ ब्राउज़र में और इसे रिलोड करता हूँ तो देखो मेरे को कैसे डेटा प्रिंट हुआ, सी ए डी बी, जैसे मैंने डेटा लिखा था वैसे ही प्रिंट हो गया, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि ऐसे डेटा प्रिंट ना हो, मैं असेंडिंग ऑर्डर वाइज इस डेटा को प्रिंट करना चाहता हूँ। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब मैं इस डेटा को शॉर्ट करना चाहता हूँ असेंडिंग ऑर्डर में, मतलब कि पहले ए प्रिंट हो, फिर बी, फिर सी और फिर डी प्रिंट हो, तो वो कैसे होगा, ठीक है। तो उसके लिए ही आप यूज़ करोगे किसको, शॉर्ट फंक्शन को। ओके, सो आ जाइए यहाँ पे कोड के अंदर और यहाँ पे जो आपने वेरिएबल बनाया है, array बनाया है जो स्टूडेंट के नाम से, आप इसमें अप्लाई कर दो शॉर्ट मेथड को, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे स्टूडेंट array को ऐसे राइट किया और इसके अंदर मैं ऐसे शॉर्ट को राइट कर देता हूँ, ठीक है, शॉर्ट मेथड को। इसके बाद अगर मैं अब इसे सेव करके रन करता हूँ तो देखिएगा जो आपने यहाँ पे रैंडम डेटा लिखा है ये असेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट होके आपको मिल जाएगा, ठीक है। सो देखो मैंने इस पेज को रिलोड किया और यहाँ पे देखो कैसे डेटा प्रिंट हुआ, पहले ए प्रिंट हुआ, फिर बी, फिर सी, और फिर डी ठीक है? सो आई थिंक आप समझ गए कि किस तरह से आप अपने डेटा को इस तरह से शॉर्ट असेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट करोगे, ठीक है? अब मैं चाहता हूँ इस डेटा को डिसेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट करूँ मतलब पहले डी आए, फिर सी आए, फिर बी आए और फिर ए आए। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे रिवर्स फ़ंक्शन का यूज़ करना होगा। तो आप इसी के आगे डॉट ऑपरेटर देके रिवर्स फ़ंक्शन का यूज़ करिए, ठीक है? सेव कर लो आप इसको और रन करके चेक करो फिर से कि कैसे प्रिंट होता है। सो देखो मैंने इसे रिलोड किया तो यहाँ पे देखो जो आपकी शॉर्टिंग हुई वो किसमें हो गई? डिसेंडिंग ऑर्डर में हो गई। देख रहे हैं आप यहाँ पे पहले क्या आया? पहले डी आया, फिर सी, फिर बी और फिर ए आ गया, ठीक है? सो आई थिंक आप समझ गए कि किस तरह से आपको शॉर्टिंग करनी है। अभी तो यहाँ पे देखो हमने क्या राइट किया था, सिर्फ कैरेक्टर्स राइट किए थे। अब इस कैरेक्टर की जगह अगर आप स्ट्रिंग भी राइट करोगे तो वो भी आपके शॉर्ट हो जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे राइट करता हूँ एस टी पी, ठीक है? उसके बाद मैं कॉमा दे के राइट करता हूँ अमित, ठीक है? उसके बाद मैं यहाँ कॉमा दे के राइट करता हूँ बबलू, ठीक है? ओके, यहाँ पे बी आएगा बबलू। देन उसके बाद मैं यहाँ पे कॉमा दे के राइट करता हूँ सनी, ठीक है? तो अब यहाँ पे देखो ए से ये शुरू हो रहा है, बी से ये शुरू हो रहा है, लेकिन आगे पीछे है डेटा, ठीक है? और यहाँ पे देखो मैंने एस से दो बार मतलब मैंने लिख दिया है, बाकी अगर आप दो बार लिख दो, चार बार लिख दो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, हम क्या करते हैं यहाँ पे ना एक और नाम ले लेते हैं, जैसे मैं यहाँ नाम ले लेता हूँ चेतन, ठीक है, कुछ इस तरह से। ओके, अब यहाँ पे भी क्या होगा, जो फर्स्ट वर्ड है ना इसी को देखकर ही ये असेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट करेगा और डिसेंडिंग ऑर्डर में भी कन्वर्ट करेगा, ठीक है। मैं अभी देखो इसे सेव कर लेता हूँ और यहाँ से अभी जो रिवर्स फंक्शन है उसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अब अगर इसे सेव करूँगा तो देखो पहले कौन सा नाम आएगा, पहले अमित आएगा, फिर बबलू आएगा, फिर चेतन आएगा, फिर सनी और एस टी पी आएगा, ठीक है। तो देखो मैं इसे सेव कर लिया और मैं इसे रन करता हूँ, ठीक है। सो देखो यहाँ पे मैंने इसे रन किया तो देखो क्या आया यहाँ पे, सबसे पहले अमित आया, फिर बबलू, फिर चेतन, फिर एस टी पी, फिर सनी। मतलब क्या हुआ, पहले ए बी सी डी नहीं था तो हट गया, फिर उसके बाद जो था वो आ गया, ठीक है। सो आई थिंक आप समझ गए कि आप स्ट्रिंग को भी इस तरह से यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट कर सकते हो, ठीक है। अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में इसी को शॉर्ट करना है तो आप क्या करोगे, डॉट रिवर्स फंक्शन इसमें लगा दोगे कुछ इस तरह से। अब सेव करके रन करो और देखो कैसा आपको यहाँ रिजल्ट मिलता है। तो देखो यहाँ पे पहले सनी प्रिंट हुआ, फिर एस टी पी, चेतन, बबलू और अमित, ठीक है। तो अब ये तो आपने सीखा कैरेक्टर और स्ट्रिंग को शॉर्ट करना, ठीक है, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में, ओके।
अब मैं चाहता हूँ कि नंबर्स को भी मैं शॉर्ट कर पाऊँ, ठीक है, क्योंकि नंबर्स भी तो आपके शॉर्ट हो सकते हैं असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में, क्योंकि जैसे देखो one two three four five six seven eight nine ten, ये क्या है, नंबर का असेंडिंग ऑर्डर, और डिसेंडिंग इसका ठीक उल्टा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर देखो मैं यहाँ पे रैंडम कुछ नंबर्स को ऐसे राइट कर देता हूँ, जैसे मैंने फाइव को राइट किया, सिक्स सॉरी सिक्स मैंने राइट कर दिया, यहाँ वन राइट कर देता हूँ, eight three seven five, five तो ऑलरेडी है, फोर राइट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे मैंने रैंडम कुछ नंबर्स को राइट कर लिया है और मैं यहाँ पे इन नंबर्स को शॉर्ट करता हूँ, ठीक है। देखते हैं कि ये वर्क करता है या नहीं करता, ठीक है। सो मैं यहाँ पे आता हूँ और इसको मैं रिलोड करके चेक करता हूँ। तो यहाँ पे देखो जो आपका नंबर था वो भी देखो शॉर्ट हो गया है, ठीक है। देखो पहले वन आ गया, फिर टू नहीं था तो थ्री आ गया, ओके, फिर उसके बाद फोर आया, फिर फाइव आ गया, और सिक्स नहीं था तो सिक्स नहीं आया, सेवन आ गया, फिर एट आ गया, ठीक है। तो आपने देख लिया कि आपका जो नंबर भी था वो भी यहाँ पे अब शॉर्ट हो गया है, ठीक है। अगर आप रिवर्स ऑर्डर में इसको दिखाना चाहते हो, मीन्स डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो आप इसे डिसेंडिंग ऑर्डर में भी दिखा सकते हो। कैसे दिखाओगे? आप यहाँ पे डॉट लगा के रिवर्स मेथड का यूज़ कर लीजिए, ठीक है, कुछ इस तरह से। अब आप इसे सेव कर लो और इसे रिलोड करके चेक करो। तो मैंने इसे रिलोड किया तो यहाँ देखो eight seven five four three one यहाँ पे कुछ इस तरह से आ गया है, ठीक है। सो आई थिंक आप उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सही से समझ में आ गया होगा कि आप शॉर्ट फंक्शन का किस तरह से यूज़ करोगे, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिए अभी आपने जितने भी यहाँ पे array मेथड सीखे हैं, बस आपने इसे एग्जाम्पल के बेस पे सीखा है, ठीक है। इसीलिए अभी आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि हम इन सब का यूज़ कहाँ करेंगे, ठीक है। लेकिन आप इन सब की चिंता मत करिए, जब हम प्रोजेक्ट को स्टार्ट करेंगे तो उसके अंदर हम इन सब चीज़ों का यूज़ करेंगे, ठीक है। जैसे कॉन्केटनेट हो गया, स्लाइस हो गया, शॉर्ट हो गया, पुश पुश फंक्शन का भी यूज़ आप काफ़ी ज़्यादा करने वाले हो आगे प्रोजेक्ट के अंदर, ओके। सो आप क्या करना, इन जो भी array methods की जो आपको मैंने वीडियोस दी हैं उनको आप अच्छे से एक बार याद कर लेना, दिमाग में बैठा लेना कि array के अंदर भी ये मेथड हैं, ताकि जब मैं आप आपको ये सारे मेथड्स आगे करवाऊँ तो आपको ये याद रहे कि इस मेथड्स का क्या यूज़ होता है, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा, और अगर कोई भी ऐसी बात जो समझ में ना आई हो तो आप हमें कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं, ओके। सो इसके आगे की एजुकेशन को हम इसके नेक्स्ट पार्ट में कंटेन करेंगे। So thanks for watching our video. Have a nice day.